हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं the winning edge defence. इस चैनल पर आप पाते हैं आरआईएमसी, Sainik School और मिलिट्री स्कूल के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी, बड़ी करंट इन्फॉर्मेशन और बहुत सारे हमारे गाइडेंस वीडियोस भी अभी मेरे को व्हाट्सएप पर और इधर उधर काफ़ी मैसेज आए हैं कि हमारे वीडियोस को देखे जो पेरेंट्स हैं उनको काफ़ी लाभ हुआ है और यही हमारा एम है। ये Scholarship कैसे क्लेम करें? Scholarship अभी क्लेम नहीं कर रहे हैं आपने, जो नए वाले Sainik School के एस्पिरेंट्स हैं जिनके बच्चे अभी सेलेक्ट हुए हैं, तो वो जान ले कि क्या Scholarship है ऑथराइज वाली और बाकी क्या पैसे वापस मिलते हैं, इन दोनों चीज़ों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले ये मैंने <clears throat> जो कुंजपुरा का जो है Sainik School कुंजपुरा का, इनका हमने Scholarship डॉक्यूमेंट निकाले, उनकी वेबसाइट पर भी है, बिल्कुल ऑथराइज्ड है। तो इसमें Scholarship में जो चीज़ें मुझे भी नहीं पता थी, सबसे पहले कि Scholarship के लिए क्या S C S T certificate चाहिए, बिल्कुल चाहिए, कारण बताऊंगा क्यों। जनरल कैटेगरी में मार्क्स रिक्वायर्ड, सबसे पहले ध्यान रखें कि Scholarship आपको अगले साल मिलने वाली, इस साल नहीं मिलेगी। जब आपका बच्चा सिक्स में जाएगा, जब सिक्स खत्म कर लेता है उसके बाद आपको सेवेंथ में जब जाएगा तो Scholarship आपने क्लेम करनी है। सबसे पहले क्या है, जनरल कैटेगरी के एग्रीगेट मार्क्स हैं 55% और सब्जेक्ट वाइज है 45%, मतलब 55% बच्चे ने मार्क्स लाने एलिजिबल होने के लिए Scholarship के लिए। अगर वो इतने मार्क्स नहीं लाता है, अगर इससे कम लाता है तो आप Scholarship के अधिकारी नहीं हैं। तो अभी जब बच्चा आपका Sainik School जा रहा है उसको बताना है कि हमने एक वीडियो देखा है कर्नल अमरदीप के द्वारा बनाया हुआ, उसमें भाई साहब आपने पढ़ाई भी करनी है अच्छे से। तो ये <clears throat> general category और जो सब्जेक्ट वाइज हैं इनके एग्रीगेट मतलब टोटल पूरे सब्जेक्ट से मिला के और हर एक सब्जेक्ट में कम से कम 45% नंबर लाने हैं, इसलिए कि बच्चा पढ़ता रहे तो बहुत ही कम मार्क्स हैं। जो S C S T category है इसमें ओबीसी नहीं है, S C S T category में ये 5-5% कम है, ये 50% और यहाँ 40% है, तो उनको भी अपनी एकेडमिक परफॉर्मेंस को ठीक रखना है, ये ध्यान रखिएगा। अब इसमें एस सी एस टी या जनरल के लिए और कोई वो नहीं है, केवल ये परसेंटेज को निर्धारित करने के लिए, Scholarship के एलिजिबिलिटी को निर्धारित करने के लिए ये आपका कैटेगराइजेशन दिया है। अदरवाइज बाकी जो Scholarship है स्टेट गवर्नमेंट, जो हरियाणा गवर्नमेंट देते हैं, लगभग सभी Sainik School में सभी गवर्नमेंट इस प्रकार की Scholarship देती हैं जो कि इनकम पर आधारित हैं, आपकी जो सालाना और मासिक इनकम है उस पर आधारित। कई मेरे को बोलते हैं सर मैं रिजर्व कैटेगरी का हूं, मेरे को क्या Scholarship है? तो रिजर्व कैटेगरी का केवल यहां पर परसेंटेज पर फर्क पड़ता है, बाकी जो Scholarship है ये इनकम स्लैब के आधार पर है। तो अभी आपने क्या करना है, ये तो कुंजपुरा का है, <clears throat> इसी प्रकार कपूरथला है, घोड़ाखाल है, हर सैनिक स्कूल में ये जो इकोनॉमिक आधार वाली स्कॉलरशिप है उसकी रेंज अलग अलग दी हुई है। आप वेबसाइट पर जाएं और पढ़ें, अपने को अपग्रेड पक्का कर लें। अब ये क्या कह रहा है, अगर आपकी एक लाख साठ हज़ार है, कई लाख कई जगह पर एक लाख बीस हज़ार है, कई जगह पर अस्सी हज़ार है, इस प्रकार के ये स्लैब्स भी अलग अलग दिए हुए हैं। तो यहाँ पर एक लाख साठ हज़ार से लेकर तीन लाख तक का जो ब्रैकेट दिया है, जो कि सालाना इनकम है जो स्कॉलरशिप के लिए अधिकारी है। तो अगर आपकी सालाना इनकम एक लाख साठ हज़ार या उससे कम है तो आपका जो स्कॉलरशिप रेट है वो फुल है, पूरा मिलता है। अमाउंट कितना है, पचास हज़ार रुपये पूरे साल में। एमओडी का शेयर इसको दो हज़ार मिलेगा, क्लोथिंग मनी दो हज़ार मिलेगी, तो टोटल अमाउंट इनको साल का फिफ्टी फोर थाउजेंड मिल रहा है। अब आप कहेंगे केवल फिफ्टी फोर थाउजेंड ही है, कुछ और भी है, तो कुछ और भी है वो मैं बताएंगे। जो आपका राशन मनी है और एमओडी का एक शेयर आता है वो अलग से भी मिलता है इनको। दूसरा, एक लाख साठ हज़ार से एक रुपये से दो लाख तक आपका हाफ है चालीस हज़ार, ये वन, ये थ्री फोर्थ है, चालीस हज़ार रुपये स्कॉलरशिप है। टोटल आपका forty three thousand sixty two rupees है। <clears throat> वो किस आधार पर कैलकुलेट किया है ये ज़रा आप जब डॉक्यूमेंट पढ़ेंगे तो आपको सारे स्लैब मिल जाएंगे। मैं सारे वो पढ़ के नहीं बताऊंगा आपको, उससे कंफ्यूजन ज़्यादा होगा। तो आप ये करें, ये डॉक्यूमेंट डाउनलोड करें, यहाँ सारा कुछ दिया हुआ है। अब मेरे को एक बहुत ही एक व्यक्ति का कॉल आया, फौजी व्यक्ति है, उसने कहा कि मैं रिटायर्ड हूँ और मेरे ये ये इनकम इनकम वाले ग्रुप में भी आता है किसी में, और वो फौजी वाला भी कैल वो करना चाहता है। तो यहाँ पर आपने देखना है कि जो फौजी है एनसीओज और ओआरस का, मतलब जो जेसीओ नहीं है, ऑफिसर्स के लिए तो है ही नहीं है, उनके लिए बत्तीस हज़ार रुपये साल की है, और जो जेसीओज के लिए है वो सोलह हज़ार रुपये साल का है, सर्विंग हो या रिटायर्ड हो। क्या डॉक्यूमेंट लगे अभी उसके बारे में बातचीत करेंगे। अब उसका ये था कि अगर मैं ये और ये दोनों कर सकता हूँ, तो मैंने अपने जो मित्र हैं प्रिंसिपल सर, उनसे बात करी, उन्होंने कहा है आप एक ही स्कॉलरशिप क्लेम कर सकते हैं। तो अगर आप देखिए यहाँ पर चौवन हज़ार है, तिरालीस हज़ार है, बत्तीस हज़ार है, सत्ताईस हज़ार है। अगर आप इस वाले में आते हैं तो मैं कहूँगा अगर आप जेसीओ हैं, अगर रिटायर्ड जेसीओ और आपकी इनकम किसी कारण से, वैसे तो पेंशन के साथ इतनी कम इनकम ग्रुप में आते नहीं क्योंकि इनकम टैक्स सर्टिफिकेट और इनकम सर्टिफिकेट लगना है आगे, लेकिन <clears throat> अगर बहुत पहले रिटायर हुए हैं, कुछ और कारणों से पारिवारिक इनकम कम है, तो आप इन दोनों में से एक ही का चुनाव कर सकते हैं। मेरी रिकमेंडेशन ऐसे व्यक्तियों के लिए, उनके लिए रहेगी जो स्पेशली जो रिटायर्ड फौजी, सर्विंग वाले तो किसी भी कारण से इस वाले इनकम लो इनकम ग्रुप में आते ही नहीं है, लेकिन जो रिटायर हो चुके हैं आज से दस साल बारह साल पहले रिटायर हुए हैं, पेंशन बहुत ज़्यादा नहीं है और तीन लाख से सालाना कम है आपकी कुल आमदनी, तो आप उसके लिए अप्लाई करें। अदरवाइज दोनों अप्लाई नहीं कर सकते, आप एक ही स्कॉलरशिप अप्लाई कर सकते हैं। अब जैसे मैंने एक पिछले वीडियो में बताया था, मुझे बिहार गवर्नमेंट से बहुत ज़्यादा खुशी है। बिहार गवर्नमेंट ने तकरीबन हर स्टेट में, हर Sainik School में अपने जो उनके कैंडिडेट हैं उनको स्कॉलरशिप देते हैं। वो कह रहा है अगर आपका <clears throat> income slab for general OBC, income slab for SC ST. अब इसमें क्या है, यहां पर भी एससी एसटी दोबारा आ गया। अगर आप एससी एसटी हैं तो वहां पाँच सौ रुपये का फर्क है। अगर यहाँ पर आपके एक महीने में आठ हज़ार हैं अगर आप जनरल या ओबीसी में, और इसमें है आठ हज़ार पाँच सौ अगर महीने के, तो स्कॉलरशिप रेट है आपका आठ हज़ार पाँच सौ और क्लोथिंग मनी सालाना है, तो टोटल तिरानवे सौ या एटी नाइन हंड्रेड आपको साल की स्कॉलरशिप मिल रही है। बिहार गवर्नमेंट दे रहा है जितने भी उनके कैंडिडेट्स हैं। तो ये बिहार गवर्नमेंट वाला जो सुविधा है, कई सभी, ये बिहार गवर्नमेंट का तो सभी स्कूल्स में है, लेकिन बाकी स्टेट गवर्नमेंट ऐसा देती है कि नहीं देती, ये आपको सस्पेक्ट है। अब एक और चीज जानने वाली है, ये जो हरियाणा गवर्नमेंट स्कॉलरशिप है ये रेसिडेंट्स के लिए है, जो हरियाणा के होम स्टेट वाले हैं। मान लीजिए आप उत्तराखंड के हैं और आप कुंजपुरा जाते हैं, तो ये जो स्टेट गवर्नमेंट वाला स्कॉलरशिप है आपके लिए लागू नहीं है, ये भी ध्यान रखना। फौजी वाला सब जगह लागू है। अगर आप डिफेंस कैटेगरी के हैं तो आप कहीं पर भी पढ़ रहे हो, किधर भी आपका बच्चा पढ़ रहा है, वो आपको लागू रहेगा। अब है मेन स्कॉलरशिप के लिए डॉक्यूमेंट्स लेना बहुत जरूरी है। तो स्कॉलरशिप क्लेम फॉर्म ये आपको स्कूल से मिल जाएगा, एफिडेविट फॉर स्कॉलरशिप ये स्कूल से मिल जाएगा, इनकम टैक्स सर्टिफिकेट। अभी आप लोगों ने करना क्या है, <clears throat> जब चार अप्रैल के बाद आप बच्चे को वहां पर जमा कराने जाते हैं, ये सारी चीजें का फॉर्मेट आपने स्कूल के जो ऑफिस है उससे ले लेना है। वहां पर जो भी उनके हेड क्लर्क साहब हैं, हेड क्लर्क का एच लिख देते हैं, हायर हाई कोर्ट नहीं के पढ़ने को हेड क्लर्क कर लेते। अब ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, मैंने बताया वो आपको स्टेट के आधार पर मिलती है, तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट का फोटोकॉपी अटेस्टेड लगेगा, किससे अटेस्ट कर रहा है, सारी चीजें हेड क्लर्क साहब से चेक करके आनी है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, marksheet of previous exam. तो अब लोग पूछेंगे मेरा बेटा अभी छठी में है तो मैं कब क्लेम कर सकता हूं, तो अगले साल जब छठी का रिजल्ट आ जाएगा उसकी मार्कशीट लगेगी, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंट स्टेट गवर्नमेंट के पास जाते हैं। एक भी डॉक्यूमेंट कम है, एक भी डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में नहीं है, आपका क्लेम अटक जाएगा, वो रुक जाएगा। इसलिए मैंने कहा वीडियो बनाता हूं। अभी बहुत सारे पेरेंट्स हैं Sainik School के एक दो चक्कर लगाएंगे इस साल में, ये चीज़ें आपके लिए उनके लिए ले लेना। कुछ लोग जानते हैं, लेकिन मैंने देखा है बहुत सारे लोग हैं जो इनके बारे में नहीं जानते, तो इसलिए कहा ये अभी जानना जरूरी है। और S C S C certificate जो है आपका फोटोकॉपी यदि एप्लीकेबल है तो ये होना चाहिए आपका, तो ये आपने ध्यान रखना है। <clears throat> अब फौजी भैया क्या करेंगे, Serving certificate from the unit, तो एडजुटेंट साहब यूनिट यूनिट से सर्टिफिकेट बना के दस सीओ साहब का साइन किया हुआ एक ले लेना है। एफिडेविट फॉर Scholarship स्कूल से मिल जाएगा, marksheet of previous exam school से मिलेगा आपको, ये लगना है। अब जो एक्स सर्विसमैन है इन्हें एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट देना है एक्स सर्विसमैन जोन जिला सैनिक बोर्ड से कंसर्न, तो आपके जो जिला सैनिक वेलफेयर अधिकारी हैं वो आपको देंगे कि ये एक्स सर्विसमैन है, ये इनका पीपीओ नंबर है, इनका डिस्चार्ज बुक का डिटेल्स हैं, वो लगा के लेके जाइए। वो आपके जो वेलफेयर ऑफिसर हैं, जिला सैनिक वेलफेयर अधिकारी, उन्हीं से आपने ठप्पा लगाना है, साइन कराना है और इसको ओरिजिनल में सर्टिफिकेट आपने इसके क्लेम के साथ जमा करना है। अब क्या है, <clears throat> Kunjpura ने बहुत अच्छा काम किया है, उन्होंने अपनी क्वेरीज के लिए नंबर दिया हुआ है और बहुत अच्छा है कि मोबाइल नंबर दिए। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर लोग अपना लैंडलाइन नंबर देते तो कोई उठाता नहीं है, लेकिन इस स्कूल ने बड़ा अच्छा अरेंजमेंट किया है। I am very happy to share this news with you. अब आप ये जो एप्लीकेशन क्लेम फॉर Scholarship है ये आपको सब स्कूल की वेबसाइट से मिलेगा, कोई ज़्यादा नहीं है। स्टूडेंट का नाम, माता का नाम, परमानेंट पिताजी का नाम, परमानेंट होम एड्रेस, किस क्लास में पढ़ रहा है, फादर का ऑक्यूपेशन, एनुअल इनकम, ये जरा इंपॉर्टेंट फील्ड हो गया है। गलत सर्टिफिकेट आप ना बनवाएं। कुछ लोग होते हैं कि अरे मैं तो ऑफिस में गया, वहां पर तहसील में मेरे को गलत सर्टिफिकेट दे दिया, ये आज नहीं आज से दो साल बाद भी आपकी गलती पकड़ी जाएगी, सारे पैसे कट जाएंगे, पेनल्टी अलग लगेगी, केस अलग हो जाएगा आपके ऊपर। मत करें। अगर आप मेरा चैनल देख रहे हैं, मैं अपने चैनल के थ्रू सभी ऐसे पेरेंट्स हैं जो सोचते हैं कि हमारे को कोई देख नहीं रहा है, पकड़े नहीं जाएंगे। आजकल सब कुछ डिजिटाइज है, आपके सारे ट्रांजेक्शन किसी ना किसी को पता है, तो ये गलत सर्टिफिकेट नहीं बनाना है। और यदि आप income group, low income group में आते हैं तो मेरे जो भी अधिकारीगण हैं उनसे अपील रहेगी कि उनको बिना तंग किए, बिना उनसे कुछ और एक्स्ट्रा डिमांड किए, उनको सर्टिफिकेट समय पर इशू कर दें। यह जब आप स्कूल में जाएंगे, जो उनके हेड क्लर्क बताएंगे, वो बताएंगे सर्टिफिकेट का फॉर्मेट यह है, सीधा जाना है अपना, आपने लेके आ जाना है। वो कहेगा अपनी बैंक की डिटेल लाओ, ये डिटेल लाओ, ज़मीन के कागज़ लाओ, सब चीज़ें। तो ऑफिस में थोड़ा काम कॉम्प्लिकेटेड है। अगर आप इस वीडियो को ढंग से देख रहे हैं तो आप हमसे संपर्क करिए, हमारे पास में जो जानकारी होगी हम पक्का आपके साथ शेयर करेंगे और आपको हेल्प करेंगे। जैसे एक व्यक्ति थे, वो लेट हो रहे थे मेडिकल के लिए, मैंने कहा आप चिंता मत करिए, आपको ट्रेन का बस एक लेके जाना है, स्टेशन मास्टर से लिखवा लीजिए कि एक ही ट्रेन जाती है जो दो दिन बाद कपूरथला पहुंचेगी। तो अभी उनका बच्चा एडमिट हो गया, हमें भी खुशी है, उनका भी बिल्कुल बेचारे का एंग्जाइटी लेवल बढ़ गया तो एकदम कम हो गया। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने खाली सलाह दी है। मैंने ऐसा तो नहीं है कि किसी को फ़ोन किया कि इनको एडजस्ट करो, क्योंकि सरकारी काम है, लेकिन जो अधिकारीगण हैं वो इतना उनको अपने अधिकारों के बारे में पता है, उन्हें पता है कि वो आपकी सेवा के लिए है, और अगर आप सही ढंग से अप्रोच करेंगे तो कोई भी अधिकारी आपको मना नहीं करता है। अब आता है ऑफिस का नाम, commercial body, <clears throat> mother's occupation, annual income माता जी का भी लगेगा।
वो सेम है, बैंक अकाउंट नंबर, बैंक का आईएफएससी कोड, कईयों का बैंक डिटेल नहीं होता है, ये आपने लेना है, name of the bank and branch डालना है, सिग्नेचर ऑफ द स्टूडेंट, यहाँ पर स्टूडेंट के साइन होंगे, उसने नीचे सिग्नेचर ऑफ फादर मदर के साइन होंगे, उसके बाद आपका प्रिंसिपल साहब के साइन होंगे। ये सब फॉर्म मैंने बताया स्टेट गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप के लिए जाते हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट वाले तो सारे कागज मांगेंगे आपसे। यहाँ लिखा है attach latest income tax income certificate in original supported with pay pension certificate. तो जो फौजी व्यक्ति है आपका पूरा डिटेल आता है, बैंक से लीजिए, अपना स्पर्श पर जाइए, अपने पेंशन की डिटेल डाउनलोड कीजिए, आपको देना ज़रूरी है अगर वो इनकम वाला आप क्लेम करें तो। अदरवाइज फौजी के लिए इनकम वाला क्लेम करना नहीं, उसने आर्मी वाला क्लेम करना तो उसके लिए अलग फॉर्मेट है। बाकी व्यक्तियों के लिए <clears throat> अब आपकी प्राइवेट जॉब है, आप किसी शॉप में काम करते हैं, आप खेती करते हैं, आपका कोई भी और बिजनेस है, ऐसे व्यक्तियों को इनकम इनकम का जो सर्टिफिकेट बनाना है इसके लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, वो मैं कर रहा हूँ। यहाँ लिखा है claim receive without supporting documents will be summarily rejected. Summarily मतलब तुरंत से बाहर से ही फेंक देंगे वो। गवर्नमेंट से पैसा निकालना थोड़ा सा मुश्किल काम है। वो कहते हैं सारे कागज लाओ, जनसंख्या इतनी बड़ी है, इतने कागज नहीं मांगे तो फिर वहाँ भी फ्रॉड शुरू हो जाएगा। तो ये जो है, ये वीडियो बनाने का उद्देश्य है कि आप बिल्कुल सही समय पर अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करने। एफिडेविट देना होगा कि भाई मेरा ये बच्चा पढ़ रहा है, मैं यहाँ का रहने वाला हूँ। आप तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट दे रहे हैं, आपके बच्चे का नाम है, स्कूल का नंबर है। अब यहाँ पर सन लिखा है, अगर आपकी डॉटर है तो उसको डॉटर कर लीजिए, आजकल लड़कियाँ भी जा रही हैं स्कूल में। और यहाँ पर आपने साइन कराना, तीन चार जगह से साइन करेंगे। यहाँ लिखा है attested public notary first class magistrate. तो ये अभी नहीं, अभी दिसंबर जनवरी में करने वाले काम है, लेकिन वीडियो आप देख रहे हैं, थोड़ा सा आनंद आ जाएगा आपको देख के। ये इनकम सर्टिफिकेट है, <clears throat> सेल्फ वाइफ चाइल्ड टोटल, अगर आपके पूरे परिवार के इनकम गिनना है अभी वो, तो यहाँ आप उसमें वो नहीं गड़बड़ नहीं कर सकते। ये सारी जो इनकम है ये आपने बिल्कुल सही से डिक्लेयर करनी है, सारा फॉर्मेट दिया है। Counter signature of deputy commissioner, city magistrate, SDO, ये इतने बड़े बड़े अधिकारी हैं, ये सारी चीज़ें वेरीफाई करेंगे, तहसीलदार जी वेरीफाई करेंगे तब ये साइन होगा। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, आप लो इनकम ग्रुप में आते हैं, आपको काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ेगी, ये डॉक्यूमेंट बनने में समय लगता है, आपको सारी जांच पड़ताल करनी पड़ेगी। मेरा नाम है कर्नल अमरदीप। हमारे जो Sainik School का ऑनलाइन ऑफलाइन बैचेस चलते हैं, आप हमसे संपर्क करें। बैच ज्वाइन नहीं भी करते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये जानकारी आपके लिए लेना ज़रूरी है। कई व्यक्ति हैं जिनको काफ़ी सारे पैसे वापस मिल जाएंगे, पचास तिरपन हज़ार ये दे रहे थे, और एक वीडियो मैंने बनाया था उसमें कहा था आपको 295 डेज के लिए पिचहत्तर रुपये प्रतिदिन बाईस हज़ार के करीब होता है, ये आपको राशन में नहीं वापस मिलती है। और दस बारह हज़ार रुपये हर साल हर कैडेट को दस से लेकर बारह हज़ार <clears throat> ministry of defence देता है। तो बाईस हज़ार, चौवन हज़ार, सत्तर और एक अस्सी, अस्सी नब्बे हज़ार के करीब आपको पैसा वापस मिल जाता है जो इन सब चीज़ों को बिलोंग करते हैं। नहीं तो जो जनरल वाले व्यक्ति हैं उनको ये पैसा तो मिल ही रहा है।
फौजी हैं उसके बाद बत्तीस हज़ार या सोलह हज़ार जिस भी कैटेगरी में आते हैं। तो तकरीबन आप जानना चाहेंगे Sainik School से कितने पैसे वापस आते हैं, तो आपके बाईस और दस बत्तीस और सोलह, अगर आप जेसीओ भी हैं तो बत्तीस और सोलह अड़तालीस हज़ार के करीब आपको साल में वापस मिल रहे हैं। अब एक व्यक्ति का था, क्या हॉस्टल सब्सिडी मिलती है कि नहीं? फौजियों को हॉस्टल सब्सिडी है, बहुत हमारा इसमें है, लेकिन ये Sainik School क्या कर रहा है, Sainik School आपको हॉस्टल के नाम पे कोई अलग फीस नहीं ले रहा है। वो क्या है, जो भी आप दे रहे हैं ट्यूशन फीस दे रहे हैं। तो आपने क्या करना है, स्कूल से एक सर्टिफिकेट साइन कराना है। अगर आप हॉस्टल सब्सिडी क्लेम करना चाहते हैं, अगर स्कूल सर्टिफिकेट दे दे कि बच्चा इस Sainik School में पढ़ रहा है, इसकी ट्यूशन फीस इतनी है और ये हॉस्टल में रह रहा है, इसके आधार पर आप क्लेम भेज सकते हैं। हो सकता है जो कंसर्न सीडीए उसको पास कर दे, तो आप ट्राई करने में कुछ जाता नहीं, आप कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, आपके हॉस्टल के चार्ज हैं तभी तो इतनी फीस उसकी ज़्यादा है। तो ये आप ध्यान देना है। राशन मनी जो खाने का जो आप पैसा पे कर रहे हैं उसमें से बहुत सारी सेंट्रल गवर्नमेंट आपको वापस कर रही है, तो वो नहीं आप क्लेम कर सकते। लेकिन हॉस्टल सब्सिडी का क्योंकि डाउट आया था किसी व्यक्ति को, तो हॉस्टल सब्सिडी आप क्लेम कर सकते हैं अगर स्कूल आपको हॉस्टल का सर्टिफिकेट दे देता है तो। तो ये आपके प्रिंसिपल साहब और अपने जो क्लर्कल स्टाफ है उनके बीच की अंडरस्टैंडिंग है। मुझे उम्मीद है ये जो Scholarship वाला वीडियो है ये एक स्कूल का है, बाकी आप स्कूल की वेबसाइट पर जाएं, अपने आप सर्च करें, देखें क्या क्या मिलता है। और जब स्कूल में जा रहे हैं तो पक्का वहाँ के क्लरिकल स्टाफ से मिलें, संपर्क करें और उनसे बिल्कुल सही जानकारी लें। फोटोकॉपी करके दे देंगे सारा फॉर्मेट, ताकि आपको उनको बनाने में गड़बड़ ना हो बाद में। चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को पक्का उन लोगों से शेयर करें जो Sainik School में जाने के बारे में सोच रहे हैं, अपने बच्चे को भेजने के बारे में सोच रहे हैं, या जो लोग सेलेक्ट हो गए वो तो देखेंगे, तो उनके लिए मैं चाहता हूँ थोड़ा सा लाभ हो जाए। Thank you, bye bye and जय हिंद।